बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Biotics. तो आज का हमारा लेक्चर किस टॉपिक पे होने वाला है? एक तो हम वायरस की shapes डिस्कस करने वाले हैं और दूसरा हम Viral capsid और Viral Envelope के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम shapes देखेंगे वायरस की। वायरस जो है किस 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 टाइप की shapes में पाए जाते हैं, ठीक है। तो virus may be of different geometrical shapes and sizes. Virus different shapes और साइजेस में प्रेजेंट होते हैं। साइज़ तो हमने पहले ही डिस्कस किया था वायरस का कि वायरस की साइज़ रेंज कितनी है, टेन से लेके एट हंड्रेड नैनोमीटर या इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक ऐसा वायरस आएगा जिसकी इससे ज़्यादा जिसका जो है वो साइज़ है। तो वायरस जो है वो डिफरेंट ज्योमेट्रिकल shapes पर बेस्ड होते हैं, यानी डिफरेंट अगर ज्योमेट्री के हिसाब से देखें तो हम इनकी डिफरेंट ज्योमेट्रिकल shapes होती हैं। जैसे आ, कुछ वायरसेस ऐसे हैं जो कि सर्कुलर इन शेप हैं, ठीक है, और यहाँ पे उन वायरसेस की एग्जांपल दी गई है राइनो वायरस जो कि सर्कुलर शेप का है और उसका साइज़ कितना है, थर्टी नैनोमीटर। इसी तरह से पोलियो वायरस, ये भी सर्कुलर शेप का है और इसका साइज़ है थर्टी नैनोमीटर। तो हमें पता है कि सर्कल जो है एक ज्योमेट्रिकल शेप है और इसी शेप का एक वाय इसी शेप के वायरसेस भी मौजूद हैं, ठीक है। इसके अलावा वायरस जो है वो रॉड शेप में भी हो सकते हैं और रॉड शेप वायरस की एग्जांपल है टोबैको मोज़ाइक वायरस। ये इसकी लेंथ और इसकी विड्थ लिखी हुई है। लेंथ कितनी है इसकी, टू फिफ्टी और इसकी विड्थ है एटीन नैनोमीटर, ठीक। कुछ वायरसेस स्क्वायर शेप में भी पाए जाते हैं, ठीक है, और ये स्क्वायर, सर्कुलर, ये सारी ज्योमेट्रिकल shapes हैं। तो स्क्वायर शेप्ड वायरस जो है उस उसका नाम है वैक्सीना वायरस, ठीक है। ये देख लें आप, ये देखने में ऐसा लग रहा होगा जैसे कोई क्यूब हो। एडिनो वायरस, तो ये भी सर्कुलर शेप का है और लेकिन इसमें एक जो है वो एडिशनल यहाँ पर सरफेस पे कुछ proteins मौजूद हैं, यह मैं आपको बताऊंगी ये इन्हें क्या कहते हैं। इसके अलावा अब यहाँ पर जो इन सब वायरसेस में सबसे बड़ा वायरस नज़र आ रहा है वो है इबोला वायरस, ठीक है। ये कोई स्टिक की तरह का हमें नज़र आ रहा है जो कि ऊपर से मुड़ी हुई है, तो ये स्टिक लाइक इन शेप है इबोला वायरस और इसके इसका साइज़ कितना है, नाइन सेवेंटी नैनोमीटर। तो ये वायरस की डिफरेंट ज्योमेट्रिकल shapes हैं और इनकी इसी क्वालिटी की वजह से हम इन्हें कहते हैं पॉलीहेड्रल। पॉलीहेड्रल का क्या क्या मतलब होता है? पॉली का मतलब होता है मैनी और हेड्रल हेड्स कह लें या प्लेन्स कह लें, तो वायरसेस जो है ना डिफरेंट प्लेन्स में एग्जिस्ट करते हैं। वायरस की shapes के अंदर डिफरेंट प्लेन्स आ जाते हैं, इस वजह से इनको क्या कहा जाता है, पॉलीहेड्रल, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखें इनका स्ट्रक्चर एक से ज़्यादा भी प्लेन्स यहाँ पे बन रहे हैं, ठीक है। अब हम वायरस की capsid symmetry को देखते हैं कि वायरस में जो आउटर प्रोटीन कोट प्रेजेंट होता है जो कि वायरस को प्रोटेक्ट करता है आउटर एनवायरनमेंट से, ठीक है, जो भी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है तो उसमें ज़ाहिर टॉक्सिन केमिकल्स वगैरह मौजूद होते हैं जो कि वायरस के लिए डेंजरस हो सकते हैं, उससे प्रोटेक्ट करता है, बाहर के जो एंजाइम्स होते हैं उससे प्रोटेक्ट करता है, वायरस की न्यूक्लिक एसिड की प्रोटेक्शन कर रहा है, उसको ट्रांसफ़र करने में भी हेल्प कर रहा है। तो ये सारे फंक्शन किसके हैं? capsid के हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं और लिख देती हूँ कि capsid जो है ना वायरस के, यानी वायरस के स्ट्रक्चर में 50% जो वेट होता है वायरस का वो उसके capsid का वेट होता है असल में। तो capsid जो है वो अपने स्ट्रक्चर के लिहाज से या उसमें जो capsid हमें पता है कैप्सोमर्स से मिलके बना हुआ है, तो कैप्सोमर्स की जो अरेंजमेंट होती है उस हिसाब से जो capsid है वो थ्री टाइप्स के हो सकते हैं। नंबर वन क्या है? हेलिकल, सेकंड आइकोसाहेड्रल और तीसरा है बाइनल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो हम वन बाय वन, मैंने इनको साथ इसलिए लिखा है ताकि हम इनको इजीली कंपेयर भी कर सकें और समझ भी सकें। तो helical, helical capsid symmetry किस टाइप की होती है और वो कौन से वायरस होंगे जो जिनमें हेलिकल सिमेट्री पाई जाती है। Elongated helical rod resembles with a helical staircase. अब इसमें क्या होता है कि जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो हेलिकल फॉर्म में है। यहाँ पे देख लें आप इधर कि जो न्यूक्लिक एसिड है वो हेलिकल फॉर्म में है, ठीक है। और इसके गिर्द जो कैप्सोमर्स होते हैं capsid के वो अटैच होते हैं, इसके साथ कनेक्टेड होते हैं। यहाँ पे मैंने पूरा इसको नहीं बनाया है इसलिए ताकि मैं आपको बीच में जो न्यूक्लिक एसिड है वो दिखा सकूँ, वरना ये कम्प्लीटली क्लोज होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो न्यूक्लिक एसिड है वो क्या है, हेलिकल शेप में है और उसके गिर्द क्या है, उसके गिर्द अटैच होते हैं ये कैप्सोमर्स, ठीक है। यहाँ मैंने हाफ दिखाया कैप्सोमर। तो ये जिस तरह से ये अटैच होते हैं ना, बिल्कुल देखने में ऐसा लगता है जैसे कोई हेलिकल स्टेयर केस हो। स्टेयर्स होती हैं ना, जैसे कुछ ऐसी सीढ़ियाँ होती हैं जो हेलिकल होती हैं, घूमती हुई सीढ़ियाँ जो होती हैं, उस टाइप का इनका स्ट्रक्चर है हेलिकल वायरसेस का, ठीक है। और उसकी एग्जाम्पल क्या है, T M V. T M V में ये स्ट्रक्चर पाया जाता है, टी एम वी यानी tobacco mosaic virus. Second structure, second capsid symmetry वो क्या होती है, आइकोसाहेड्रल, ठीक है। आइकोसाहेड्रल किसे कहते हैं, इसको, इसका दूसरा नाम है क्यूबॉइड, सही है। और आइकोसाहेड्रल शेप किस तरह का होता है, ये एक थ्री डी शेप होता है और इस शेप के अंदर जो कैप्सोमर्स है वो किस तरह से अरेंज होते हैं, ट्राइंगल्स के अंदर अरेंज होते हैं। ये देखिए, ये है आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर बहुत सारे ट्राइंगल्स हैं, यहाँ पे थोड़े दिख रहे हैं लेकिन बहुत सारे ट्राइंगल्स होते हैं और हर एक ट्राइंगल के अंदर कैप्सोमर्स अरेंज होते हैं, ठीक है। तो आइकोसाहेड्रल थ्री डी स्ट्रक्चर है और इसमें क्या है, क्या है कि ट्वेंटी इक्विलेटरल ट्राइंगल्स प्रेजेंट होते हैं। इक्विलेटरल मतलब कि ट्वेंटी ऐसे ट्राइंगल्स मौजूद होते हैं जिन ट्राइंगल्स के तीनों साइड्स इक्वल होते हैं, ठीक है, इसीलिए इक्विलेटरल लिखा है यहाँ पे। तो ट्वेंटी इक्विलेटरल ट्राइंगल्स हैं, ये सारे ट्राइंगल्स आपस में फ्यूज़ हो जाते हैं, ठीक है, और उससे फिर ये आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर बन जाता है। और और इस स्ट्रक्चर में ट्वेल्व वर्टिसेस प्रेजेंट होते हैं। वर्टिसेस किसे कहते हैं? कॉर्नर्स को, शार्प एजेस। यहाँ पे आप देखें इसके जो किनारे हैं वो बहुत शार्प है। इस टाइप का जो है वो स्ट्रक्चर है आइकोसाइड्रल स्ट्रक्चर, जिसका दूसरा नाम था क्यूबॉइड, ठीक है। और ये जो ट्रायंगल्स हैं जो आपस में फ्यूज़ है, असल में जो कैप्सोमर्स हैं capsid के वो इनके अंदर मौजूद हैं। और वो वायरस जिसमें आइकोसाइड्रल स्ट्रक्चर पाया जाता है उसकी एग्जांपल है एडिनो वायरस, ठीक है। अब यहाँ इस तरफ हम आ जाते हैं बाइनल कॉम्प्लेक्स capsid symmetry, ठीक है। capsid का वो कौन से वायरसेस हैं जिनमें ये वाला, ये वाली सिमेट्री पाई जाती है। तो ये जो बाइनल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है ये अनडिफाइंड होता है। इस, ये ज्योमेट्रिकल शेप को हम डिफाइन नहीं कर सकते, ना तो ये कम्प्लीटली हेलिकल शेप होती है, ना ये कम्प्लीटली आइकोसाइड्रल शेप होती है, बल्कि जो कॉम्प्लेक्स सिमेट्री है ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन होती है, ठीक है। Combination of both helical and icosahedral, सही है। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से इन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन से ये एक नई शेप बन रही है। वो वायरसेस जिनमें कॉम्प्लेक्स सिमेट्री पाई जाती है उनका नाम है बैक्टीरियोफेजेस, ठीक है। अब किस तरह से वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए ये एक एक बैक्टीरियोफेज का स्ट्रक्चर है, सही है। बैक्टीरियोफेज जो है वो इसमें सबसे पहला पार्ट जो इसका है वो है हेड, ठीक है। बैक्टीरियोफेज का जो हेड है वो किससे बना हुआ है? capsid से बना हुआ है। और इस हेड के अंदर मौजूद है न्यूक्लिक एसिड। ये देखिए यहाँ पर ये जो है ना ये न्यूक्लिक एसिड है कर्व्ड फॉर्म में, ठीक है। और ये जो हेड जिस चीज़ के ऊपर अटैच है उसको कहा जाता है कॉलर। यहाँ पे एक तरह से यहाँ पे कॉलर है, ठीक है। और इस कॉलर के नीचे एक, एक रॉड सी मौजूद है, इसको कहा जाता है। अच्छा, तो वो स्ट्रक्चर जिसके ऊपर ये शीट होल्ड हुई हुई है उस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? बेस प्लेट, ठीक है, बेस प्लेट। और यहाँ पर जो है वो फिर बेस प्लेट के साथ कुछ फाइबर्स अटैच है जिसको हम क्या कहते हैं? टेल फाइबर्स। अब अगर आप गौर करें तो ये जो हेड वाला पार्ट है इसका स्ट्रक्चर आइकोसाइड्रल जैसा नहीं लग रहा। तो इसका जो हेड होता है वो आइकोसाइड्रल शेप में होता है और इसके बिल्कुल नीचे जो शीट मौजूद है उसका स्ट्रक्चर अगर आप देखें गौर से तो वो किस शेप का लग रहा है? जैसी हेलिकल की शेप थी वैसा लग रहा है, ठीक है। तो इसीलिए हम कह रहे थे कि जो बाइनल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। किन दोनों का कॉम्बिनेशन है? हेलिकल का और आइकोसाइड्रल का। अब हम देखेंगे Viral Envelope के बारे में। Viral envelope, viral envelope क्या है? जैसे कि हमने पढ़ा था कि वायरस को प्रोटेक्ट करने के लिए न्यूक्लिक एसिड के गिर्द एक प्रोटीन की कवरिंग मौजूद है जो capsid है। इसी तरीके से एक और एक्स्ट्रा कवरिंग मौजूद होती है वायरस में, ठीक है। एक और extra outer membranous structure present होता है capsid के अलावा, उसको हम क्या कहते हैं? Envelope, ठीक है। यानी कि न्यूक्लिक एसिड है, जैसे आप अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं, ये, ये अगर मैं सर्कुलर वायरस बनाऊँ तो इसमें न्यूक्लिक एसिड मौजूद है अंदर, ठीक है, और इसके गिर्द है capsid. इस capsid के अलावा एक और चीज़ प्रेजेंट होती है, एक और मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, उसको हम क्या कहते हैं? Envelope. तो ये क्या है? Envelope. और ये Envelope मुश्तमिल होता है लिपिड, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स पर, ठीक है। यानी जो Envelope है ये बना होता है लिपिड बाई लेयर का। लिपिड जो है ना उसकी दो लेयर्स होती हैं इसके अंदर, उनसे ये Envelope बना होता है, ठीक है। इसके अलावा Envelope में कार्बोहाइड्रेट भी मौजूद है और प्रोटीन्स भी मौजूद हैं। तो Envelope जो है ये सारे वायरसेस के अंदर मौजूद नहीं होता, कुछ ख़ास वायरसेस हैं जिनमें यह Envelope मौजूद होता है। Envelope ज़्यादातर एनिमल वायरसेस में पाया जाता है, ठीक है, और वो वायरसेस जिनमें Envelope पाया जाता है उनको हम क्या कहते हैं? एनिमल एनवेलप्ड वायरसेस। Envelope किस तरीके से हासिल किया जाता है? वायरस Envelope को खुद नहीं बनाता, ठीक है। जब वायरस एक प्रोसेस है बडिंग, उसके ज़रिए से ये सेल से बाहर निकल रहा होता है, तब ये Envelope को हासिल करता है, ठीक है। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, acquired by host cell membrane, nuclear membrane and sometimes from endoplasmic reticulum. कि Envelope जो है ना ये कैसे हासिल किया जाता है? ये होस्ट की सेल मेम्ब्रेन को आ, उसका एक पार्ट लेके उससे बनता है ये, या तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को लेते हुए उससे बन जाता है या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। इससे पहले मैं एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पे जिन वायरसेस में Envelope था उनको हम क्या कह रहे थे? एनवेलप्ड वायरसेस। और जिन वायरसेस में Envelope ना हो उन्हें हम क्या कहते हैं? नेकेड वायरसेस, ठीक है। तो अब हम ये देखेंगे कि वायरस किस तरह से Envelope को हासिल करता है, ठीक है। वायरस जो है ये Envelope को खुद नहीं बनाता है, बल्कि ये Envelope को अपने होस्ट से हासिल करता है। तो यहाँ पर हम क्या देखने वाले हैं? The process of acquiring envelope. Envelope को किस तरह से हासिल किया जाता है ये उसका प्रोसेस मैंने एक सिंपल करके बताया है। सबसे पहले क्या होगा कि एक वायरस पार्टिकल आएगा, वो होस्ट सेल में एंटर करेगा, ठीक है। होस्ट सेल में वो एंटर करेगा, एंटर करने के बाद क्या होगा, वही जो सेम प्रोसेस होता है कि होस्ट सेल की जो मशीनरी है उसको हाईजैक कर लेगा, ये होस्ट सेल्स के एंजाइम को अपने कंट्रोल में कर लेगा, उनकी मदद से ये अपने प्रोटीन्स बनाएगा राइबोसोम की मदद से, ठीक है। और जो है ये अपने डीएनए की रेप्लिकेशन करेगा ये। और फिर आखिर में क्या होता है कि वायरस जो है अपने न्यूक्लिक एसिड के गिर्द प्रोटीन कोट को असेंबल करता है और उसकी बहुत सारी कॉपीज़ बन जाती हैं, ठीक है। फिर क्या करता है कि ऑब्वियसली जब कॉपीज़ जो है वो आ, भर जाती हैं सेल के अंदर, तो सेल जो है वो बर्डनाइज होने लगता है और फिर इन दी एंड क्या होता है, ये होस्ट सेल को बर्स्ट करते हुए बाहर निकल जाते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक वायरस के स्ट्रक्चर को यहाँ पे दिखाया है।
कि जब ये होस्ट सेल से बाहर निकलने वाले होते हैं उससे पहले पहले तक क्या करते हैं, ऑब्वियसली जब ये होस्ट सेल को बर्स्ट करें तो होस्ट सेल डाई हो रहा है इनकी बर्स्टिंग की वजह से, और जाते जाते भी ये होस्ट के, होस्ट की जो सेल मेम्ब्रेन है, ये देखिए यहाँ मैंने सेल मेम्ब्रेन दिखाई है, तो होस्ट की सेल मेम्ब्रेन, क्योंकि हमें पता है सेल मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है, लिपिड्स की बनी है, लिपिड बाइलेयर है ये। तो होस्ट की सेल मेम्ब्रेन के जो लिपिड्स हैं ये अपने साथ ले जाते हैं, ठीक है, या तो होस्ट की जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इसमें इसको, इसके जो है कंपोनेंट को ये अपने साथ ले जाते हैं लिपिड को, सही है। या कुछ कुछ केसेस में क्या होता है कि जो सेल है उनके अंदर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है एक सेल का ऑर्गेनल, तो ये उसमें से जो है वो लिपिड्स को ले जाते हैं अपने साथ, सही है। तो वायरस, Viral Envelope जो हमने पढ़ा था कि लिपिड, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के बने हुए, तो ये लिपिड को इस तरह से हासिल करते हैं, या तो सेल मेम्ब्रेन से या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पे बडिंग क्या है कि जब ये वायरल पार्टिकल होस्ट सेल को बर्स्ट करते हुए निकलता है तो बर्स्ट ऐसा नहीं कि डायरेक्टली बर्स्ट कर देता है, बल्कि ये एक तरह का वेसिकल बनाता है, राउंड सा स्ट्रक्चर बन, बनाता है होस्ट की सेल मेम्ब्रेन में, और राउंड स्ट्रक्चर बनाते हुए ये यहाँ से बाहर निकल जाता है इस तरीके से। और जब ये बाहर निकलता है तो होस्ट की जो सेल मेम्ब्रेन है उसके कुछ लिपिड्स यहाँ से निकलते समय अपने साथ ले जाता है, ठीक है। इसके अलावा अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को भी इसी तरह उसका भी कुछ पार्ट ये अपने साथ ले जाता है। और ये जो प्रोसेस है ये बडिंग कहलाता है, क्योंकि इसमें एक तरह की आउट ग्रोथ बनती है। जैसे अगर आपने बडिंग का प्रोसेस देखा हो, फंजाई में होता है ये, तो उसमें क्या होता है पेरेंट सेल के ऊपर एक छोटी सी आउट ग्रोथ बन जाती है, बड बन जाती है, सही है। इसी बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पर भी इसी तरह से हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ऑर्गेन ये पार्टिकल अलग है, वायरस है। अच्छा, ये जो Envelope है ये डिफरेंट टाइप्स का हो सकता है। Lipid envelope, commonly lipid envelope ही होता है, क्योंकि जो Envelope होता है ये लिपिड का बना हुआ है। फॉस्फेट Envelope, फॉस्फेट Envelope में क्या होता है, जैसे जो हर्प्स वायरसेस होते हैं ना वो भी एनवेलप्ड वायरसेस है। अब इसमें फॉस्फेट Envelope में क्या होगा कि जो लिपिड जब हर्प वायरसेस होस्ट सेल में से बाहर निकल रहे होते हैं, होस्ट की न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को बड करते हुए निकलते हैं। बड कहाँ पे बनेगी? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में। और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से निकलते हुए यहाँ पर हमें पता है कि न्यूक्लियस के अंदर जेनेटिक मटेरियल भी है और जेनेटिक मटेरियल में न्यूक्लियोटाइड है, न्यूक्लियोटाइड के अंदर क्या है, फॉस्फेट ग्रुप है, फॉस्फेट्स भी है यहाँ पे। तो ये क्या करेगा, यहाँ से जो है फॉस फॉस्फेट को अपने जो Envelope है उसके साथ फॉस्फेट को भी ले लेंगे ये। और Envelope किसका बना हुआ है, लिपिड बाइलेयर का बना हुआ है, तो उसमें ये जो यहाँ से इन्होंने फॉस्फेट हासिल किया न्यूक्लियस से, तो उस फॉस्फेट को भी ये ऐड कर लेंगे Envelope में, और ये Envelope क्या बन जाएगा, फॉस्फेट Envelope, ठीक है। लिपोप्रोटीन Envelope के जो लिपिड Envelope है इसमें प्रोटीन्स भी ऐड हो जाएं तो ये लिपोप्रोटीन Envelope बन जाता है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और है कि जो Envelope है उसमें जो, अ, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट है ये वही सेम होते हैं जो, जो कि होस्ट सेल में होते हैं। यानी क्योंकि इन्होंने ज़ाहिर है होस्ट सेल से हासिल किया है Envelope, तो जो होस्ट सेल में लिपिड होंगे वही इस Envelope में लिपिड जाएंगे और वही कार्बोहाइड्रेट इस Envelope में आते हैं। लेकिन जो प्रोटीन्स होते हैं Envelope के ऊपर या Envelope को कनेक्ट करने के लिए, अभी मैं आपको बताऊंगी, कुछ प्रोटीन्स होते हैं वो होस्ट सेल्स से हासिल नहीं कर रहे, ठीक है। या यूँ हम कह सकते हैं कि उन प्रोटीन्स को बनाने के लिए जो वायरस हैं उनके जीन्स के अंदर इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है। तो वायरल जीनोम में Envelope के प्रोटीन्स बनाने के लिए इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ भी ये देख लें आप लोग, viral genes encode information for viral proteins, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कि कार्बोहाइड्रेट और लिपिड जो है ये तो इन्होंने होस्ट से हासिल किए हैं, लेकिन जो प्रोटीन्स हैं Envelope के उसके लिए जो इन्फॉर्मेशन है उन्हें बनाने के लिए वो वायरस के अपने जीन्स के अंदर ही मौजूद है, ठीक है। और वही जो है ट्रांसलेट हो जाएगी by the help of host enzymes into envelope proteins, ठीक है। और ये जो प्रोटीन्स हैं ये दो टाइप के हैं। कुछ, अ, ये जो प्रोटीन्स बनते हैं तो ये as a binding layer use हो जाते हैं बिटवीन Envelope एंड capsid, ठीक है। यानी कि Envelope प्रोटीन बन गए, सही है। और जब ये, अ, वायरस बना तो ये, अ, जो Envelope है उसके अंदर ये इंसर्ट हो गए, सही है। और यहाँ पे आप ये पिक्चर में देख सकते हैं कि ये एक वायरल पार्टिकल है, वायरस है, इसके बीच में न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट है और इसके गिर्द capsid की कवरिंग मौजूद है और उसके बाहर मौजूद है Envelope, ठीक है। अब ये, अ, जो प्रोटीन्स हैं ये बाइंडिंग लेयर का काम किस तरह से करते हैं, ये कनेक्ट करते हैं capsid को Envelope के साथ, ठीक है। ये इनके दरमियान बाइंडिंग का काम कर रहे हैं। और इन प्रोटीन्स को क्या कहा जाता है, मैट्रिक्स प्रोटीन। कुछ प्रोटीन Viral Envelope की आउटर सरफेस के ऊपर प्रेजेंट होते हैं एज अ प्रोजेक्शंस। तो कुछ protein as a projections present होते हैं वायरस के Envelope के ऊपर, यानी वायरस के जो Envelope है उसकी आउटर सरफेस के ऊपर ये, आ, स्टिक हो जाते हैं, ठीक है। और उन प्रोटीन्स को हम क्या कहते हैं, स्पाइक्स, सही है। स्पाइक्स का स्ट्रक्चर किस तरह का है, ये भी रॉड लाइक होते हैं, ये भी ग्लाइकोप्रोटीन्स के बने हुए हैं और ये स्ट्रेट होते हैं। ये स्पाइक्स हैं दो तरह के। अगर हम एग्जांपल लें इन्फ्लुएंजा वायरस की, तो इन्फ्लुएंजा वायरस में ये दो तरह के स्पाइक्स पाए जाते हैं। एक है हीमैग्लूटिनिन स्पाइक, ठीक है, हीमैग्लूटिनिन स्पाइक और न्यूरा, न्यूरामाइनिडेज स्पाइक। तो जो स्पाइक्स हैं वो दो तरह के होते हैं, एक है हीमैग्लूटिनिन और दूसरा है न्यूरामाइनिडेज।
और ये जो दोनों स्पाइक्स हैं ये इन्फ्लुएंजा वायरस में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और स्पाइक का एक दूसरा नेम भी है जिसको कहा जाता है पेप्लोमर। और स्पाइक्स जो है ना ये हासिल कब होंगे? ये स्पाइक्स हासिल कब होंगे? जब वायरस के जो सेल्स हैं वो मेच्योर हो जाएंगे और वो सेल को बर्स्ट करेंगे, तब ऑब्वियसली उनके पास Envelope आएगा और तब भी, तभी ये जो है वो स्पाइक्स भी उनके पास मौजूद होंगे। हीम एग्लूटिनिन, इसका क्या फंक्शन है? हीम एग्लूटिनिन Viral पार्टिकल को होस्ट सेल के रिसेप्टर्स के साथ अटैच होने में हेल्प करता है, ठीक है। ऑब्वियसली जब वायरस होस्ट सेल्स के पास आएगा तो सबसे पहले उसके साथ अटैच होगा, ठीक है। होस्ट सेल के जो रिसेप्टर्स हैं वो उसको रिसीव करेंगे और तभी वो अंदर एंट्री ले पाएगा, इसलिए होस्ट सेल के रिसेप्टर के साथ ये अटैच होने में हेल्प करते हैं हीम एग्लूटिनिन। और जो इनकी अटैचमेंट है उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Haem agglutination. Second type के जो स्पाइक्स है उनको क्या कहा जाता है? न्यूरामिनिडेज स्पाइक। अब ये जो न्यूरामिनिडेज है यहाँ पे देखें एज आ रहा है, मतलब कि ये न्यूरामिनिडेज एज अ एंजाइम वर्क करता है, इसकी एंजाइमेटिक एक्टिविटी है। न्यूरामिनिडेज करता क्या है? ये क्लीव करता है, ये ब्रेक डाउन करता है न्यूरामिनिक एसिड को। न्यूरामिनिक एसिड एक ऐसा केमिकल है या एसिड है जो कि होस्ट सेल के की होस्ट सेल के सरफेस पे कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, उनके अंदर ये होता है, तो उसको ये जो है ना न्यूरामिनिक एसिड को ही ये ब्रेक डाउन करते हैं। अब इस इन एंजाइम्स को ऐसा क्यों करना पड़ता है, न्यूरामिनिडेज को इस ऐसी एक्टिविटी क्यों करनी पड़ती है? वो इसलिए कि वायरस जो है जब होस्ट सेल में पेनिट्रेट होने की कोशिश करेगा या जब होस्ट सेल को बर्स्ट करके वो बाहर निकलने की कोशिश करेगा, एग्जिट और एंट्री, ठीक है, पेनिट्रेशन में ये हेल्प करते हैं वायरस की होस्ट सेल के अंदर। जो इन्वेलप्ड वायरसेस हैं उनमें जो स्पाइक्स होते हैं वो Envelope के ऊपर अटैच होते हैं। जो इन्वेलप्ड वायरसेस हैं वो सुसेप्टेबल होते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स से, क्योंकि जो Envelope है ये किसका बना हुआ है? लिपिड का बना हुआ है, लिपिड बाइलेयर का। तो जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं वो इसको इजीली डिजोल्व कर सकते हैं। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स कौन कौन से हो सकते हैं? ईथर, क्लोरोफॉर्म, अल्कोहल। इससे ये Envelope डिजोल्व हो जाएगा, इसलिए ये जो एनवेलप्ड वायरसेस हैं ये इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट से सुसेप्टेबल है, यानी इनका शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा जो Envelope है अगर हाई टेम्परेचर हो तो उससे भी ये जो है वो डैमेज हो सकता है Envelope. जिन वायरसेस में Envelope मौजूद नहीं है उन्हें नेकेड वायरसेस कहा जाता है और उनमें भी स्पाइक्स मौजूद होते हैं, लेकिन वो स्पाइक्स उनके capsid के ऊपर अटैच होते हैं क्योंकि Envelope तो है नहीं। और जो नेकेड वायरसेस है यानी कि जो नॉन इन्वेलप्ड वायरसेस हैं ये रेजिस्टेंट होते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं, क्योंकि इनमें Envelope प्रेजेंट ही नहीं है और Envelope ही टारगेट हो रहा है इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स से, इस वजह से जो है ना ये रेजिस्टेंट होते हैं और ये सुसेप्टेबल होते हैं। क्योंकि ये इन दोनों से रिलेटेड था इसलिए मैंने ये पॉइंट्स इसके साथ बताए हैं। यहाँ पे मैं एरो भी लगा देती हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे, ठीक है। और ये इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आ, वायरस का स्ट्रक्चर कंप्लीट होता है। हमने सबसे पहले न्यूक्लिक एसिड डिस्कस किया था, और उसके बाद हमने वायरस में जो प्रोटीन्स प्रेजेंट है उसकी टाइप डिस्कस की थी। फिर हमने capsid symmetry, वायरस की shapes और Envelope, ये सब चीज़ें डिस्कस की है। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में हम कोई और टॉपिक के साथ हाज़िर होंगे। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।